वेलकम बेक टो माँ चैनल दा फेवरेट स्टॉक मार्केट का स्माल सॉट चालू बने से पहले दोस्तों मीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीगाम चैनल का लिंक दिया हुआ है जाकर उसे जॉइन कर लिजे क्योंकि वहाँ पर जो है स्माल अपडेट की बाद चलिए शुरू करते हैं आज का मार्केट का स्माल शॉट जोस्तों सबसे पहले कल के मार्केट का हाल जान लेते हैं कि कल जो है मार्केट ने कैसा परफॉर्मेंस दिखाया था तो सब बात करने का 6 October की Sensex में आप दीख सकते हैं यहाँ पर तक्रीबन तक्रीबन 600 अंकी हमको upside दिखाई दी है मान के चलिए 1.5% जो है Sensex उपर था बात करें निफ्टी 50 की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसने भी काफी अच्छी हमको बड़त दिखाई मान के चलिए आप तक्रीबन तक्रीबन यह 159 पॉइंट उपर था निफ्टी बैंक के अगर हम बात करेंगे तो वो भी तक्रीबन 2% ज्यादा कल उपर था 242 पॉइंट की एक अच्छी कासी रेली यहाँ पर दिखाई दी है तो उसकार बात करें एक ग्लोबल मार्केट की तो आप देख सकते हैं कि SGX Nifty जो है उसने कल Consolidation ही दिखाया है मतलब यहाँ पर कुछ खास हमको हल्चल दिखाई नहीं दी है मात्र 25 पॉइंट का जो है हमको यहाँ पर बड़त दिखाई दी है बात करें दोस्तों का NASDAQ की तो उसका भी सेम हाल हमको देखने के लिए मिला मात्र 49 जो अंग था उसन जादा हल्चल हमें दिखाई नहीं दी है गलोबल मार्केट में बात करें आप चाहें DEX की या फिर FTSC की सब जगए आप दी सकते हैं तक्रीबन तक्रीबन जो है कुछ भी हल्चल यहाँ पर नहीं थी दोस्तों अपने हाँ पार जो टॉप गेनर से अगर उसकी घराम बात क दिखाई टाटा मोटर्स ने दोस्तों आज टॉप गेनर से सबसे उपर था यह इसने भी काफी अच्छी जो है बलत दिखाई है मान के चलिए 10 पॉइंट से ज्यादा यह उपर था 8% का इसने ग्रोथ दिखाया था कल ASEAN PENT और INDUCENT BANK भी अच्छे खासे हमें कल अब जाते वे दिखाई दिए दोस्तों अगर हम बात करें टॉप लूजर्स की तो बिटैनिया की अगर हम बात करें तो सबसे उपर था वो तक्रीबन तक्रीबन 1.5% से जादा उसने हमें डाउन मुमेंट दिखाई 64. तक्रीब डाउन थे दोस्तों हम बोल सकते हैं यहाँ पर जो है जादा हल चल नहीं थी आप दे सकते हैं मात एक एक परसेंट जो है इस सारे श्टॉक डाउन रहे थी चले दोस्तों आप देखें तो करें बात करूं गोल्ड और सिलवर की तो यह चार तारिक का आपके सामने डेटा है इसमें उस दिन यह डाउन ही कहे थे अगर मैं आपको करेंट सिच्विशन की अगर बात करूं डेटा मैंने यहाँ पर कलेट नहीं किया है लेकिन यस लेटेस में आगर आपको बताओं तो वो अच्छे खासे अप साइड उन्होंने दिखाई है अच्छे खासे वो ऊपर है दोस्तो करेंगे तो USG2 INR सबसे important currency है हमारे आपके लिए और अभी जो इसका price चल रहा है वो 73.45 चल रहा है कुछ-कुछ बड़त दिखाई दे रही है हमें currency में लेकिन अभी भी हमारा रुपेर जो है काविजदा मजबूत इस्तिती में है चले दोस्तो आप दिख लेते है कुछ की support and resistance levels को as per the pivot chart अगर मैं आपसे बात करूँ nifty की दोस्तो तो पहला जो support बनता ने रहा है हमको वो बनता ने रहा है 1159 में अगर इससे भी nifty down जाता है तो फिर 1159 का जो है हमें एक दूसरा support दिखाई दे रहा है तो अगर मैं बात करूँ आपसे resistance की तो upside में जो पहला resistance है वो है 11707 पे वहीं अगर इसके उपर जाता है nifty तो 11750 पे हमें दूसरा resistance दिखाई दे रहा है तो नifty bank को भी हम देख लेंगे यहाँ पर अगर आप देखें हैं तो nifty bank यहाँ पर अगर आप देखें हैं तो pivot chart के हिसाफ से nifty bank का support resistance कहा बन रहा है चले देख लेते हैं कल के दिन जो है nifty bank ने जो closing दी वो दी थी 22853 के पास में आप यहाँ पर देख सकते हैं pivot chart के हिसाफ से जो पहला support बनता रहा है 22618 में अगर उससे भी nifty bank नीचे जाता है तो फिर 2383 में इसका दूसरा support हमें दिखाई दे रहा है अब side के अगर हम बात करें resistance की तो पहला जो resistance ह वो है 22991 का और अगर इससे भी ऊपर nifty bank जाता है तो 23128 का जो है हमें दूसरा resistance दिखाई दे रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों अगर हम बात करें FII और DII इस data की तो यह भी देखना बहुत ज़ब हो रही है क्योंकि किस तरगी का foreign investment चल रहा है domestic investor किस तरगी स इन्वेस्ट कर रहा है market में यह हमें पता होना चाहिए तो अगर हम बात करें FII की मतलब foreign investor की तो उन्होंने अच्छी खासी buying की है तकरीबन 1101 करोड की जो है दोस्तों उन्होंने buying की हुई है और दोस्तों वही अगर हम बात करें DII की मतलब domestic investor की तो उन्होंने जो है की है दोस्तों चलिए अब देख रहेते हैं कुछ stocks को जो आज की दिन पर बहुँ जाता है important role play कर सकते है market के उपर दोस्तों सबसे पहले जो ख़बर आ रही है वो है Reliance industry से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है आबुदाभी investment आबुदाभी investment authority will invest 5512 करोड subsidiary company है Reliance Retail Venture और वहाँ पर जो है आबुदाभी investment authority जो है वो तकरीबन तकरीबन पांच हर 500 करोड जो है invest करने वाली है और इस news का effect हमें definitely आज दिख सकता है दोस्तों दूसरी ख़बर जो है वो SBI से SBI मत जो है कल की दिन मतलब 6 October को जो है नए chairman appoint किये गये हैं दिनेज खारा दिनेज खारा appointed as a SBI chairman for 3 years अगले 3 सालों के लिए जो है दिनेज खारा जी को as a chairman appoint कर लिया गया है अभी दिनेज खारा जी है को हमें पता होना चाहिए तो देखें यहापर लिखा हुआ है दिनेज खारा who is currently the managing director in charge of global banking and subsidies joined SBI as a provisional officer in 1994 and has experience across all verticals of banking such as retail credit, SME and corporate credit तो इनको जो है दोस्तों काफी अदा experience है banking sector का और इनको दोस्तों जो है appoint कर लिया गया है एक point और भी है दोस्तों जो मैं आपके साथ में share करना चाहता हूँ आप यहाँ पर देखिए लिखा हुए यहाँ पर the government on October 6 appointed दिनेज खारा as the new chairman of State Bank of India for a period of three years और आज से जो है उनका appointment effective होगा his appointment is effective from October 7 दोस्तों यह भी एक SBI के लिए काफी अच्छी ख़बर है बोलता हूँ कि ऐसे powerful इंसान जो किसी बैंक से जुड़ते हैं तो definitely उस बैंक भी effect पड़ता है दोस्तों और यह ख़बर है दोस्तों UTI IPO जो आया था 29 से एक तारीक के बीच में दोस्तों आज जो है इसका allotment है तो definitely आप इस पर बनाए रखिए detailed video में post कर दूँगा UTI के बारे में कहां से आपको चेक करना है कब आपको चेक करना है कितने वज़े तक इसका allotment आ जाएगा तो अगर अभी तक आप मेरे टेलेगरम चेल को join नहीं किया है तो उसे join कर लिजे मैं वहाँ पर जो है आपके लिए सारी चीज़ों को post कर साथ में दोस्तों मजगा और डॉक का भी जो है आज allotment status आने वाला है 29 तारी के बीच में यह वाला IPO भी आया था और आज जो है इसका allotment status भी हमें दिखने के लिए मिलेगा मैं जानता हूँ आप इसे बहुत से लोगों ने इसमें subscribe किया होगा कहां से check करना है दोनों के द जाए तो उसे जाकर join कर लिजिए क्योंकि वहां पर मैं सबसे पहले post करूंगा कब इसका allotment status आएगा और कहां से आप इसे check कर सकते हैं दोस्तों अगर आपके बास में डीमट अकाउंट नहीं है तो उसकी थोड़ी सी information में आपको देना चाहता हूँ फ्री में आप डीमट अगर आपके बास में डीमट अकाउंट है तो आप वीडियो को सकते हैं अगर आपके बने रहे सकते हैं मेरे साथ डीमट अकाउंट की ओपनिंग की information के लिए दोस्तों वीडियो को description box में दो लिंक में ने दिये हुए है जो नीचे वाला लिंक है ये वाला इस पर अगर आती है और पहले जो था दोस्तों इसका पूरा जो काम था वो आफलाइन बेस पे था मतलब अलवर इंडिया में इनके offices खुले हुए थे और अगर मैं 4-5 सल पहले की बात करूं तो ये नंबर वन पर ये कंपनी थी बट अभी online जवाना आ गया है online जवाना आ गया है सभी online क करते हैं तो इन्हों ने भी अपने मिल्स को ट्रांसफॉर्म किया है पूरा अभी ये online में सब्सक्त हो चुके हैं अब आपको बिल्कुल भी कहीं जाना नहीं पड़ेगा और आप घर बैटे बैटे यहां पर एकाउंट उपन करवा सकते हैं प्लस इनकी बहुत सारे किजिए कुछ डिटेल आपको फिल करने के लिए बोलेगा एक दिन के अंदर आपको सारा अकाउंट ओपन हो जाएगा अगले दिन से आप ट्रेडिंग की सुरुवात डेफिनिटली कर पाएंगे अगर आपको जीड़ा में अपने अकाउंट ओपन करवाना है तो वहां पर कार्ट कैंसल चेक और आपको मोबाइल जो है अधार कार्ट के साथ में लिंक होना चाहिए यह चार्ट आप लोगों को और आपको अगर एफनों में ट्रेडिंग करनी है फिट्रन ऑप्शन भी आपको ट्रेडिंग करनी है देन आपको 6-1 का बैंक के ट्रेडिंट भी कोई भी आपको टॉलम नहीं होगी जोस्तो अभी क्या भी लिंक में क्लिक कीजिए और अपना अकाउंट को उपन करवा लिजे जोस्तो कैसा लगा यह वीडियो मुझे कमेंट करके जरूब बताईएगा अगर यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना